तो आज की हमारी इस सेशन में हम आपके साथ डिसकर्स करने जा रहे हैं अपना Advanced Excel की classes जिसमें हम बात करेंगे We Look Up के बारे में तो हमारी function की classes चल दो है हमने logical function को पढ़ा, हमने text को पढ़ा हमने date and time को पढ़ा, हमने references को पढ़ा, अब बात आती है Look Up की Look Up का मतलब नहीं कि We Look Up It's Look Up Method तो अब बात करते है Look Up में We Look Up आप वर्टिकल होता है एस लुक का वर 거죠 होता है इंडेक्स होता है everyday इसकी झारी इस प्रड़र tęओ यह ढ़िने आपका एकांत नंबर देते हैं बेंकर आपका एकांट नंब़ डालके आपकी साइडेक्शन आपके सारी हिस्टी आपका पूरा त्यूंबर m कैसे करता है वो लुक अप में अं스ाट सीर्ट आप अपने रीजल्ट दैकने के लिए अपना रॉल नम्ह डालते हैं देप साइट पे क्लिक करते हैं यतुअ आपर रिजल्ट आजे आता है कैसे होता है वह आपका लूप में थोड होता है करता है आप अपने नहीं के लिए आप जाते हैं आपा टालते हैं लिफशाइट पर सम्मिट पर क्लिक करते हैं कैसे होता है वह आपका उसे तरह से मानने हिएं कि हमारे पासए यहाँ पर यहाँ बेटा भी Village और देटा को कुछ particular number of ID का total चाहिए तो कैसे करें अगर आप lookup method इस्तिमाल नहीं करेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा इसको copy करेंगे फिर search करेंगे और यहां पर इसमें और फिर इसको copy करके पेस करेंगे अब दो चार हो तो चलो आप कर लेंगे लिए कि दो चार सौ हुआ तो दिक्कत हो जाएगा complicated हुआ और दिक्कत हो जाएगा तो यहां पर हम वी लुक अप लगाएंगे वी लुक अप क्यों लगाएंगे कि हमारा data दो चीजा है इसमेरा data वर्टिकल है और हमारी यूनीक आईडी है हुआ यूनीक आईडी सबसे स्टाइटि इसलिए यहां पर हम वी लोक अप करेंगे ली लुक अप हम इसको सेलेक कर लिए लुक बैल भूव को टेवले एडिया टेबल एरिया हम यहां चले गए डेटावेस को स्लेक्ट कर लिया अभी क्या है कि ए टू मतलब की धुन्ना आमें 54 को है किसमें धुन्ना ए से एम में होगा याद रखिएगा वी लुक अप हमेशा जो आप एरिया एरिया स्लेंक करते हैं टेबल में उसकी पहले कॉलन में धु आपका यूनिक आईडिया जिसके भी हाद पर या भी जिसके भी हाद पर लुक अप कर रहे हैं वह आपका स्टार्टिंग कॉलन में होना चाहिए अब प्रॉलम है कि मालेजिए कि 54 को उसमें 13 कॉलन मिल गया है लेकि इस पैसे रूल करता है कि एक कॉलन में किसी एक सेल में क कॉलम नंबर देना पड़े रहा है कि किस कॉलम करेता चाहिए तो हमें आईडी नहीं चाहिए हमें क्यों चाहिए मतलब कि दूसरे नमर का अब यहां पर आता है true & false मतलब कि आपको मिलता में चाहिए approximate या पी आपको चाहिए exact हमने बोला exact में चाहिए तो यहां false का जगह प कि मैंने आपको logical formula पढ़ाया था, 0 equal to false, 1 equal to true. So, यहाँ 1 और 0 दे सकते हैं. तो एक blook-up एक ही result को show करेगा, जितने colon होंगे, उतने blook-up आपको लगाने पड़ेगा. इस तरह से. comma, 2, 0. अब problem है कि यह तो lengthy हो गया, तो हम इसको drag कर सकते हैं, हम इस पर freeze कर दें, इसका हमने air freeze कर दिया, 2 नहीं ही जिया था कि नीचे drag हो, तो 3 बन जाए, और फिर इसको हमने freeze किया, एक फोर से, और फिर इसको drag कर दिया. अब इसमें मुझे हर बाप सिर्फ number चेंज करना है, अब यहाँ जो two है, उसके जिगाँ पर three करना है, तो अब हमरा zone आ जाएगा, चौथा नंबर करूंग करूंगा, तो date आ जाएगा, पांचना करूंगा, तो यह आपका city आ जाएगा, शर्था करोगे, तो आपका यहाँ पर सात्मा नेम आ जाएगा, तो इस तरह से आपको एक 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 करना परेगा, अब यहाँ भी हुआ, लेकिन सही नहीं हुआ, क्यों, क्योंकि हमें column number तो change करने पर रहे हैं, तो कुछ ऐसा होना चाहिए, कि हमें column number change ना करना पर, column number हमारा change ना करना पर, तो उसका भी solution है, अब उसका solution क्या है, चलिए हम आपको बताते हैं, मैं क्या करूँगा कि एक row उपर starting में add कर दूँगा, और जितने भी column number जो हमने रही manual लिखे हैं, उसको यहाँ पर लिखे, अब धिये दिये देखिए, इसको कॉम्प्लिकेट कर रहा हूँ मैं, इसको देखिए, तो यहाँ पर मैं जो मैं we look up लगाऊँगा, तो we look up में हम इसको select करेंगे, comma, इसको select किया, नहीं, माँ कीज़ा, यहाँ पर देटा select करेंगे, हम पहले data को select करेंगे, इसको select करने के बाद, comma, जो जहाँ पर manual टू लिखते हैं, उस टू के जगाँ पर हम इसको लिखेंगे, comma, zero, और result आपके सामने quarter हो रहा है, अब इसको आगे drag करने से पहले हमें freeze करना होगा, तो हमें dollar sign यहाँ लगाना पर एगा, और यहाँ पर इसको लगाना पर एगा, और फिर यहाँ पर इसको लगाना पर एगा, इसमें one करेंगे, भी नहीं करेंगे, तो कि one fix है, बट B, C, D, change होना है इसको से, एक तरीका है, अब अगना question करता है, कि मैं एक बार में, मैं इस तरह से drag, drag करने का जंजट नहीं करना चाहता हूँ, freeze, freeze करने का जंजट नहीं करना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि एक ही formula से सारा हो जाए, तो मैं पूरे को select करूंगा, यहाँ रखेगा, पूरा data select करेंगे, जहाँ तक copy paste करना है आपको, फिर वी लुकर बजाए, अब आपके जितने भी column number जिस sequence में, जिस sequence में, जिस sequence में, column में उस sequence का number, आप यहाँ खौंगा करके, कट्थे curly bracket में देते हूँ, इस तरह से, और curly bracket close करें, comma 0, अब बहुत है लोग इसको नकल करते लेकिन में, मेरी वीडियो आप देखेंगे, यूटूब पे तो ये, 2012-13 में भी मैंने इसको launch कर दिया था, मैंने इसी बताया था, उसके बाद बहुत सारे वीडियो यूटूब पे दिखें मुझे, लेकि एंटर प्रेस करूँगा, यहां रखेंगे, नॉर्मल एंटर नहीं, कंट्रोल सिप एंटर, तो एक मेथर्ड क्या है, इस मेथर्ड को समझे, जैसे माल दीजिक आप यहां पर 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह से लिखते हैं, और इसी चीज को आपने सेलेक किया, और यहां पे curly bracket में, 1, 1, 2, 3, 5 करके, और मैं कंट्रोल सिप एंटर मार जिया, तो एकली ओर डिस्टिब्यूट कर देता है, यह एरे का डिस्टिब्यूट पार्ट, इसको डिटेल में हम आरे के सेप्टर में आपको प्राएंगे, जैसे आपने एक लाइन को स्लेक्ट करके पूरा कर दिया, जैसे अपने एक लाइन को स्लेक्ट कर दिया, अब इसको नीचे के तरफ जैक्या जा सकता है, सर्फ अगर हम पूरा अरिय अरे एरिय दो पारमी तो भी हो सकता यह बतलर निचे किया, विलक आप, इसको स्लेक्ट किया, टेबल को स्लेक्किया, इन दक लाइख है, हम यहां पर तो कॉमा तरी कॉमा पोर और फ़ीज़ जब एट नाइन तेन एलेवन तुब एंधर टी अले वे ख्लोज़ और अब में यहाद ते चंट्रोल सिप्ट एंटर कंट्रोल सिप्ट एंटर को समझ ला रहा है को नहीं सिप्ट तेम ही आगा उसी Like अशय सरकी हुआ पता आपको सर्च यहाद के परफिर करने पिर आपका इंडोर की थेया क प्रह्न का फिर इन बसमें इस कंडिशन में नहां करना हुग Lagno आप question आता है कि मेरा जो heading है, a heading similar to हमारा data का heading है, जो data है ना हो सकता है, लेकिन same है, तो मैं इस तरह का तो तीरम को कुछ और करें, कि हमारे पास एक column का formula होता है, कॉलम के formula में अगर आप यहां पे इसको select कर लेते हैं, तो उस column का, यह आपको देता है rule number, column number short, तो we look up जहां में manual 2 लिखा है, तो लिखा manual, इसके जगहां पे क्यों ना मैं column का formula लगा दू, और इस column के formula में मैं इसको select कर दूँगा, अब मैं इसको drag पर दूँगा, कोई दिक् सर, fix करना पड़ेगा हमें, हाँ, यह fix है, इसमें, मैंने column का formula लगाया, और column के formula में हमने select कर लिया, इसको, copy, close किया, enter, और देखिए, इसको मैं drag कर सकता है, ठीक है, अब इसमें एक चीज़ और है, ठीक है, अब इसमें एक चीज़ और है, पहला चीज़ यह है, कि माल हमालेजे कि मैं heading according चलना चाहता है, क्योंकि heading यह जो search condition है, heading अगर similar है, तो फैदर मन है, अगर heading अलग अलग हुआ, तो दिक्कत हो जाए, तो कैसे करें, तो हमारे पास एक formula match का है, जो कि मैंने आपको class class में बताया था, और match vertical and horizontal दोनों चलता है, तो यहां आप में अगर manage match म मालेजे कि Q को select किया, और data में नुबार में गया है, और हमने इसको select बढ़ गया, तो इसका result इसने, यहां पर comma g गया है, exact match, आपकी देगा, तो यहां पर two दे लिए, अगर key change होगा, अगर मैं zone करता हूँ, तो यह zone करता हूँ, जोन करता हूँ, जोन का जाएगा, बस spelling सही होना चाहिए, तो क्यों होना मैं वी लूक अप लगाते समय, इस match को use कर लो, वी लूक अप, मैंने इसको select किया, data को select किया, comma, और यहां पर मैं match formula लगाया, और match formula में मैंने बोला, कि इसकी जो heading है, heading हमें इसमें search कर लो, and comma, अब आपका result आप, अब मैं यहां पर, और यहां आपके, इसको fix करता हूँ, और B2 का 2 fix होगा, B fix रहेगा और A पुरा fix होगा, और आपको आगे, अब आपकी column से connected हो गया, आपको कुछ करने की जरूरती है, बस column का heading है, और आपके data का heading है, बस same होना चाहिए, यह आपको निकाल देगा, आपकी जरूरती होगा, इसको change करना पड़ेगा, यह अपने आपको change करना पड़ेगा, बट यह अपने आपको change करना पड़ेगा, фिक्केजी और रपक्जी तेगा करना रजएंद्नूरती है आपके इसनूर congrọn गचैइंड़ जरूरत थ menta, एकान बगईर इसनूरता है... आपके इसनूरती है, विया नंतर पड़ेगा है.